दस बजे से लेकर ग्यारह बजे के बीच में उपस्थित हूँ। आज जिनकी कुंडली लेकर के आया हूँ, सबसे पहले बता दूँ, application जरूर download करिए, J Y O T I S H H I L A K S H Y A, ये आपको प्ले स्टोर पे टाइप करना है। वहां जो लोगो दिखेगा उसे टैप करिए, download करिए, इंस्टॉल करिए, रेटिंग दीजिए और प्रत्येक दिन का कार्यक्रम आप वहां से भी देख सकते हो। अब आइए शुरू करते हैं आज का कार्यक्रम। ये धनु लग्न की कुंडली है और दशम स्थान बली बन रहा है। आपने सवाल पूछा है सरकारी नौकरी का लाभ है कि नहीं पंडित जी? बिल्कुल है, लेकिन सरकारी नौकरी को जो देने वाला ग्रह है वो अभी एक्टिव है और ये 2023 तक चलेगा। तो अभी आपको ये कह रहा है कि अभी रुक करके इंतजार कर लो थोड़ा सा, तब जाकर के जब बुध की दशा आएगी जो कि दशम स्थान के अधिपति हैं तो लाभ मिल जाए। क्योंकि जन्म कुंडली में सप्तम और दशम के अधिपति होकर के दशम स्थान में बैठे हैं और शनि नीच के हैं। जिस ग्रह की दशा में आप अभी जी रहे हो ना, वो ग्रह नीच का बैठा है, इस वजह से आपको परिणाम नहीं दे रहा है। और इस वजह से ही मैं कहूंगा कि 2023 के आरंभ में नहीं, एंड में 2023 के करीब में, और ये अभी है, इनके पास अवस्था भी है, अभी आपको इंतजार थोड़ा कर लेना चाहिए। वैसे आपकी कुंडली में यही भाव बड़ा अच्छा बन रहा है, चंद्रमा और शनि का नीचा विलासी, चंद्रमा का नीचा विलासी होना और शनि नीच के, ये थोड़े से कमजोर कर रहे हैं। पराक्रम भाव में गुरु केतु जहां व्यक्ति को ऑप्टिमिस्टिक विचारधारा का बना रहे हैं, वहीं पे व्यक्ति के परिणामों को प्राप्त करने में उसका सहयोग भी देंगे। कुंभ राशि के बैठे हैं, व्यक्ति में दार्शनिकता का भाव ज्यादा है, इस वजह से व्यक्ति थोड़ा संतोषी प्रवृत्ति का भी है। इनको बोलिए और थोड़ा मेहनत बढ़ाएं, क्योंकि राहु और शुक्र का प्रभाव व्यक्ति को कई बार भोगी प्रवृत्ति का बना देगा और कई बार व्यक्ति को आ, पांच दिन लगातार पढ़े, दसवें दिन गायब, दस दिन पढ़े लगातार, ग्यारहवें दिन गायब, इस तरीके की प्रवृत्ति आ जाती है। मंगल नीच के, शनि नीच के, बुध ठीक बैठे हैं, सूर्य नीचा विलासी, चंद्रमा नीचा विलासी, गुरु जो हैं वो मीन राशि की तरफ बढ़ रहे हैं। चतुर्थ स्थान को देखिए केतु और शनि का प्रभाव उसको कमजोर कर रहा है। इस वजह से व्यक्ति को किसी देव प्रतिमा का दर्शन प्रत्येक दिन करना चाहिए, मंदिर धोने का काम उठा लीजिए। शुक्र और राहु एक साथ जन्म कुंडली में भाग्य भाव में बैठे हैं, जहां का अधिपति धर्म कर्माधिपति, और ये अच्छी बात है। दशमांश कुंडली से पहले अगर नवमांश की भी चर्चा करता हूं तो ये वृषभ लग्न का नवमांश बनता है, जिसका अधिपति शुक्र जाकर के जन्म कुंडली के अष्टम में राहु केतु के प्रभाव में है। इस वजह से व्यक्ति को कुंडली मिलाकर के ही विवाह करना चाहिए। और वैसे एक बात और बता दूं तो सूर्य बारहवें एकादशवें भाव में बैठ करके पंचम भाव को देख रहे हैं, ऐसी स्थिति अच्छी बनती है, व्यक्ति को यश मिल जाता है, मतलब मेहनत करने के बाद व्यक्ति को परिणाम मिल सकता है। यहाँ पे मंगल नीच के हैं, यहाँ वो जन्म कुंडली में मीन राशि के आ रहे हैं, बुध नीच के हो जा रहे हैं, यहाँ वो बुध उच्च के थे, यहाँ वो बुध नीच के हो जा रहे हैं। इस वजह से हो सकता है कि गणेश जी की आराधना करने के बाद व्यक्ति को परिणाम की प्राप्ति हो, क्योंकि ये बुध यहाँ पे तो ठीक हो रहे हैं, यहाँ पे कमजोर हो रहे हैं। सूर्य, मंगल और बुध एकादशवें भाव में बैठ करके आपकी इच्छा की पूर्ति कराने का पूरा दम लगा रहे हैं, आपको खुद से भी थोड़ा सा बल देना होगा।
यहाँ पे शनि, गुरु, चंद्रमा और राहु का एक साथ बैठना जन्म कुंडली में यहाँ के कई प्रकार के प्रभावों को दिखा रहा है, परंतु यहाँ पे शनि और चंद्रमा का प्रभाव, शनि गुरु का प्रभाव, राहु चंद्रमा का प्रभाव व्यक्ति के विवाह में विलंब, विवाह में कई बार देर से परिणाम आना या कई बार परिणाम देर से मिलने की स्थिति को भी दिखा रहे हैं। ऐसा इसलिए क्योंकि यहाँ का अधिपति पंचमेश जो संबंध बनाने का भाव होता है वो नीच का है। अपने पैतृक संपत्ति को लेकर के हमेशा ही सजग रहें, अपनी वाणी को लेकर के हमेशा ही सजग रहें, अपने दिमाग को कभी भी गलत और बुरे प्रभावों में आने से बचा लें। हालांकि आपकी कुंडली में दशम स्थान बली है, गुरु जन्म कुंडली में त्रिक भाव में बैठ करके और इस कुंडली के लिए लग्नेश होकर के त्रिक भाव में बैठे हैं, राहु केतु के असर में हैं, शुक्र से देखे जा रहे हैं जो कि जन्म कुंडली का रोगेश होता है, प्रतियोगिता भाव का अधिपति जाकर के बैठा है आपकी कुंडली में पैतृक संपत्ति, भूमि, भवन, वाहन, नौकरी का सुख है क्योंकि छठे भाव के अधिपति भाग्य में बैठ करके लग्नेश से देखे जा रहे हैं। ऐसी स्थिति में कि प्रतियोगिता भाव के अधिपति अगर गुरु को देख लें या लग्न का अधिपति अगर शुक्र के द्वारा जो कि प्रतियोगिता का अधिपति है देख लिया जाता है तो कई बार व्यक्ति को देर से परिणाम मिलते देखे जाते हैं। पर व्यक्ति के जीवन में उसके वास्तविक रूप में अगर गौर करते हैं तो इच्छा पूर्ति का भाव बड़ा अच्छा है, क्योंकि यहाँ का अधिपति जो शुक्र है वो भाग्य में बैठ करके, लाभ के अधिपति भाग्य में बैठ करके, राहु के संबंधों के बैठने के कारण व्यक्ति में धार्मिक पना, धर्म का लाभ, आशीर्वाद का लाभ, पूर्वजों का लाभ, ये सब देते हुए जहां देखे जा रहे हैं, ये स्थिति अच्छी है। चंद्रमा विशाखा के बैठे हैं, व्यक्ति को ज्ञान संपन्न और रहस्यमयी, साथ ही साथ यशस्वी और यथार्थवादी भी बनाते हैं। सूर्य जन्म कुंडली में उत्तरा फाल्गुनी के बैठे, ये बहुत अच्छा है अपने ही नक्षत्र में। बुध उत्तरा फाल्गुनी में व्यक्ति को विद्वान और लेक्चरर प्रोफेसर के क्षेत्र में जाने का प्रभाव पैदा करते हैं, बैंकिंग के सेक्टर में जाने का प्रभाव पैदा करते हैं और रिसर्च आदि के क्षेत्र में भी जाने का प्रभाव पैदा करते हैं। अगर इन क्षेत्रों में आप जाओ तो बड़ा बढ़िया रहेगा। दशमांश कुंडली में अगर बात करता हूं तो कुंभ का नवांश लग्न बनता है और वहां के अधिपति होकर के पंचम भाव में दशम स्थान में खुद गुरु बैठे हैं। घबराइएगा मत, जीवन में कर्म क्षेत्र को लेकर के कभी भी परेशान होने की कोई आवश्यकता नहीं है। धन भाव पे गुरु की दृष्टि है, धन भाव के अधिपति गुरु और शनि एक दूसरे से तृतीय एकादशवें में हैं। बुध की दशा व्यक्ति की कुंडली में अच्छी जाएगी, क्योंकि होरा कुंडली में भी अगर मैं देख रहा हूं तो बुध खराब नहीं बैठे हैं। इस वजह से आपको बुध की दशा में अपना पूरा बल लगा देना चाहिए, व्यक्ति के कार्य को सिद्ध होते हुए देखा जा रहा है। अब एक बात और बताता हूं, दरअसल आपकी कुंडली में बुध की दशा 2023 के 11वें महीने से आरंभ होगी और इस आधार पर मैं ये बात कह सकता हूं कि जब तक जन्म कुंडली के दशम भाव के अधिपति एक्टिव नहीं होंगे तब तक कुछ परिणाम मिलने में निश्चित रूप से विलंब हो सकता है। शनि नीच के हैं और उनकी कुंडली में जरा गौर करिएगा तो मंगल जाकर के यहां से चतुर्थस्थ हो गए हैं, तो यानी कि पंचम के अधिपति का अष्टम में जाकर के नीच का होना कई बार अष्टम भाव के मंगल व्यक्ति को मांगलिक भी बनाए, नीच के हो गए तो मांगलिक दोष बदल गया। अब इस वजह से व्यक्ति को विवाह में परेशानी, प्रेम विवाह करने में दिक्कत और व्यक्ति को कई बार प्रेम ना मिले, इस वजह से प्रेम के चक्कर में ना पड़ना बाबू, ये बात बनती है। अब फोन रखता हूं, नमस्कार।